स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम आरंभ करने जा रहे हैं Unilearn training module 5 का सत्र 5.3 कक्षा 8 में शिक्षण की तैयारी। इससे पहले हमने सारे मॉड्यूल किए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर UNILearn सेलेक्ट करके उसमें आपको सारे मॉड्यूल मिल जाएंगे, तो आप आसानी पूर्वक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 5.3 पहला खंड है 5.3.1 सत्र परिचय। इसको खोलना है, इसमें आपको एक वीडियो लिंक दिया गया है, उस वीडियो को देखना है ताकि आप अगले खंड खोल पाए। दूसरा खंड है उत्साही शिक्षकों की नवाचार कथाएं, इस पर क्लिक करेंगे और क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न 1 है, ऊपर आप जिन शिक्षकों की बात से असहमत हैं उनके नाम पर क्लिक करें, चेतना जी और नागेंद्र जी। प्रश्न 2 है, रैंकिंग देनी है, पहले में चौथी, दूसरे में दूसरी, तीसरे में तीसरी और चौथे में पहली। प्रश्न 3 है, उत्तर लिखेंगे, बच्चों के स्वयं के कौशलों को एक दूसरे से शेयर कर के अपने कौशल विकास कर सकते हैं। शिक्षा को उनके जीवन से जोड़ते हुए उपयोगी बनाएं। बढ़ते हैं अगले खंड की तरफ। अगला खंड है सिद्धांत की बातें, इस पर क्लिक करेंगे। इसमें आपके सामने कुछ दिया हुआ है, फिर इसमें पहला खंड खोलेंगे, शुरुआती कदम। इसमें क्यूज है, आपको क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न 1 है, पहले में पहला दूसरा पीरियड, दूसरे में तीसरा पांचवा, तीसरे में तीसरा पांचवा, चौथे में पहला दूसरा, पांचवें में पहला दूसरा, छठे में पहला दूसरा, सातवें में तीसरा पांचवा, आठवें में तीसरा पांचवा और नौवें में तीसरा पांचवा। अगला खंड देखते हैं। सिद्धांत की बात में दूसरा खंड है कई पहलुओं पर काम करने की जरूरत। इस पर क्लिक करेंगे और आपके सामने कुछ जानकारी है, आप इसको पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। अगला टॉपिक देखते हैं। तीसरा खंड है छात्रों का सामाजिक भावनात्मक स्वास्थ्य और विकास। इस पर क्लिक करेंगे। इसमें आपके सामने क्यूज है और कुछ जानकारी है, जानकारी आप पढ़ सकते हैं। आपको क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न 1 है, उत्तर देखते हैं। जैसे कोई लड़का सड़क पर किसी घायल व्यक्ति को देखकर मदद तो करना चाहता है, पर कानूनी कार्रवाई व अन्य परेशानी से बचने के लिए मदद नहीं कर पाता है। इसके बाद मदद नहीं कर पाने के कारण वह धीरे धीरे इस भावना को खोने लगता है, वह संवेदनशीलता खत्म होने लगती है। प्रश्न नंबर 2 है, उत्तर होगा, ऐसी स्थिति में हम बालक का मनोबल बढ़ाकर चिंता को दूर कर सकते हैं। प्रश्न 3 है, उत्तर होगा, उन्हें सकारात्मक कार्य की तरफ मोड़कर उनके कार्यों की तारीफ करेंगे और प्रोत्साहन कर देंगे। अगला खंड देखेंगे। चौथा खंड है व्यवहारिक नुस्खे, इस पर क्लिक करेंगे।
इसमें पहला देखेंगे कक्षा आठ के पुनरावर्ती चरण। इसमें प्रारंभिक चर्चा देखनी है। इसमें प्रारंभिक चर्चा में आपके पास क्यूज आएगी, क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न एक है, उत्तर लिखेंगे। आप अपने विचार सबके साथ शेयर करें, अपने कौशल से सबको परिचित कराएं और दूसरों की बात या विचार को ध्यान से सुनें। अगला देखेंगे प्रारंभिक चर्चा हमने जो अभी देखी है। अगला है मिलकर योजना बनाना, इस पर क्लिक करेंगे। इसमें क्यूज है, क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न एक है, उत्तर लिखेंगे पादपों में पोषण, फसल उत्पादन से पहले इसे शामिल करेंगे। आप अपने अनुसार इसमें टॉपिक चेंज कर सकते हैं। प्रश्न दो है, पौधों के अच्छे विकास के लिए क्या-क्या परिस्थितियां होनी चाहिए, बालकों के अनुभव व विचार सुनकर समीक्षा करेंगे। अगला देखते हैं, एक से अधिक समूहों के साथ काम करना, इस पर क्लिक करेंगे। हिंदी वाले हिंदी पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न एक है, इसमें पहले में लिखेंगे दिए गए शब्दों से कहानी बनाना, बोर्ड पर कुछ शब्द लिखना व बालकों से कहानी बनाकर चर्चा करना। दूसरे में लिखेंगे कक्षा के समक्ष बालकों से उसमें सुधार हेतु राय जानकर उपयोगी जानकारी देना व समूह में अलग-अलग कार्य देना। तीसरे में लिखेंगे समूह एक से कहानी के शीर्षक व कहानी की खास बातों में संबंध पर चर्चा करना। अगले में लिखेंगे समूह दो से कहानी की भाषा शैली पर चर्चा करना। अगले में लिखेंगे तीसरे समूह से एक अन्य कहानी सोचने व लिखने को कहेंगे। अगले में लिखेंगे तीनों समूह द्वारा कार्यों की पूरी कक्षा के साथ शेयर करेंगे। अगला सब्जेक्ट देखेंगे सामाजिक विज्ञान वाले सामाजिक विज्ञान पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न एक है, उत्तर देखते हैं। पहले में लिखेंगे नक्शे की जानकारी, विविध नक्शों पर बातचीत करना। अगले में नक्शों से संबंधी सामान्य जानकारी पर बातचीत करना। अगले में राजस्थान के नक्शे में कुछ शहरों को अंकित करवाना, राजस्थान के नक्शे में दिशाओं व मुख्य पर्वतों को अंकित करवाना। अगले में राजस्थान में बहने वाली मुख्य नदियों को अंकित करवाना। अगले में समूह द्वारा किए गए कार्यों का प्रस्तुतिकरण व समीक्षा। अगला सब्जेक्ट देखेंगे गणित वाले गणित पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न नंबर एक है, उत्तर देखते हैं। पहले में लिखेंगे पूर्णांकों को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करवाना, प्राकृत संख्या व पूर्ण संख्या पर बातचीत करना। अगले में पूर्णांकों के बारे में बातचीत करना, संख्या रेखा बनाना व धनात्मक व ऋणात्मक संख्याओं को प्रदर्शित करने के संबंध में बातचीत कर समझ बनाना। अगले में पूर्णांक देकर प्रदर्शित करवाना, अगले में अन्य पूर्णांक देकर प्रदर्शित करवाना, अगले में बीच की संख्याओं का प्रदर्शन करवाना, और लास्ट में लिखेंगे समूह के कार्यों की कक्षा में प्रस्तुतिकरण। अगला सब्जेक्ट देखेंगे। विज्ञान वाले विज्ञान पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न एक है, उत्तर देखेंगे। पहले में संश्लेषित रेशे व प्लास्टिक रेशों के बारे में चर्चा, अगले में बहुलक व बहुलीकरण व प्लास्टिक के उपयोग लाभ हानि की चर्चा, अगले में रेशम के कीट द्वारा रेशम प्राप्त कर, करना पर कार्य, अगले में सूती वस्त्र व ऊन पर कार्य, अगले में कृषि कृत्रिम रेशों पर चर्चा व प्रकार पर बातचीत, अगले में समूह का प्रस्तुतिकरण। अगला देखते हैं। व्यवहारिक नुस्खे में दूसरा है प्रमुख अध्ययन कौशलों का विकास, इस पर क्लिक करेंगे। इसमें क्यूज है, क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न एक है, इसमें हमें पहला नंबर डालना है, अगले में चौथा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर पांचवा। व्यवहारिक नुस्खे में लास्ट है पाठ्य पुस्तक परिचय, इस पर क्लिक करेंगे। हिंदी वाले हिंदी पर क्लिक करेंगे। क्यूज को अटेम्प्ट करते हैं। प्रश्न एक है, उत्तर लिखेंगे पहले में पांचवा, फिर पहला, फिर दूसरा, फिर चौथा, फिर छठा, फिर तीसरा। सारे सही हैं। अगला सब्जेक्ट देखेंगे, सामाजिक विज्ञान का देखेंगे। क्यूज को अटेम्प्ट करना है। पहले में पार्ट पाँच, फिर पार्ट छः, फिर पार्ट एक, पार्ट तीन, पार्ट दो, पार्ट चार। अगला सब्जेक्ट देखते हैं। गणित वाले गणित पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। पहले में पार्ट पाँच, फिर पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट चार, पार्ट छः और पार्ट तीन। सारे सही हैं। अगला सब्जेक्ट देखेंगे। विज्ञान वाले विज्ञान पर क्लिक करेंगे और क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। पहले में पार्ट पाँच, फिर पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट चार। इसका सही उत्तर देखते हैं। पहले में पार्ट पाँच, फिर पार्ट एक, फिर पार्ट दो, फिर पार्ट चार, फिर पार्ट छः, फिर पार्ट तीन। अगला खंड देखेंगे। खंड पाँच है, हमने सीखा समझा, इस पर क्लिक करेंगे। इसमें क्यूज दी गई है, क्यूज को अटेम्प्ट करना है। पहले में योजना बनाना, पूर्व ज्ञान की परख, बच्चों के क्रियाकलाप व प्रस्तुतिकरण। अगला खंड देखेंगे। पूरक सत्र के कार्य, खंड छः है, इस पर क्लिक करेंगे। हिंदी वाले हिंदी पर क्लिक करेंगे, क्यूज को अटेम्प्ट करना है।
पहले में लिखेंगे पाठ की शैली, फिर अगले में रुचिपूर्ण शिक्षण द्वारा। प्रश्न नंबर दो में लिखेंगे सामान्य रूप से शिक्षण में नकल की जाती है। तीसरे में लिखेंगे सप्ताह वन में बच्चों से बातचीत व उनके ज्ञान कौशल की जानकारी, अगले में पाठ योजना के अनुसार कार्य, अगले में कठिन कार्य शब्दों पर कार्य, अगले में दोहरान व अभ्यास। प्रश्न चार में पहले में लिखेंगे कठिन शैली को नहीं समझ पाना, अगले में रुचिपूर्ण अभ्यास कार्य करना, अगले में पद्य भाग व अगले में रुचिपूर्ण शिक्षण करवाऊंगा। अगला सब्जेक्ट देखेंगे सामाजिक विज्ञान वाले सामाजिक विज्ञान पर क्लिक करके कि उसको अटेम्प्ट करेंगे। पहले में पहला लिखेंगे सभ्यताओं, विभिन्न कलों, कालों की समझ, अगले में रुचिपूर्ण शिक्षक करवाएंगे। प्रश्न नंबर दो में आंसर लिखेंगे रोचकता बन जाती है। प्रश्न तीन में पहले में लिखेंगे पूर्व ज्ञान की परख व बातचीत, दूसरे में पाठ पर कार्य, तीसरे में कठिन बिंदु पर कार्य, चौथे में बच्चों द्वारा प्रस्तुतिकरण। प्रश्न नंबर चार में पहले में लिखेंगे सन व तारीख याद रख पाना, अगले में विशेष क्रियाकलाप द्वारा, तीसरे में इतिहास, चौथे में रोचकता बनाकर। अगला सब्जेक्ट देखेंगे गणित वाले गणित पर क्लिक करेंगे, क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। उत्तर देखते हैं हम। पहले के पहले में लिखेंगे चतुर्भुज की रचना, अगले में अभ्यास करवाना। प्रश्न दो में लिखेंगे सामान्य रूप से शिक्षण में नकल होती है, समझ नहीं बनती। प्रश्न तीन में पहले में लिखेंगे बच्चों से पूर्व ज्ञान के बारे में बातचीत, अगले में पाठ के बारे में बातचीत, तीसरे में कठिन बिंदु पर चर्चा, चौथे में प्रस्तुतिकरण। प्रश्न चार में लिखेंगे सवालों की कठिनता, अगले में रोचकतापूर्ण शिक्षक करवाऊंगी या करवाऊंगा, अगले में चक्रवर्ती ब्याज व अगले में स्वयं अभ्यास द्वारा। अगला सब्जेक्ट है विज्ञान। विज्ञान पर क्लिक करेंगे और क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। पहले में लिखेंगे कठिन क्रियाकलाप और अगले में रोचकता लाकर दैनिक क्रियाकलापों से जोड़ेंगे। प्रश्न दो में लिखेंगे सामान्य शिक्षण में समझ नहीं बन पाती है। प्रश्न तीन में पहले में लिखेंगे बच्चों के पूर्व ज्ञान का समझ या साझा, दो में पाठ से संबंधित कार्य व क्रियाकलाप, तीसरे में कठिन बिंदु पर बातचीत व समझ, चौथे में प्रस्तुतिकरण। प्रश्न चार में प्रायोगिक कार्य, अगले में दैनिक परिवेश से जोड़कर करना, तीसरे में प्रकाश का परावर्तन, चौथे में बच्चों के परिवेश से जोड़ते हुए रुचिपूर्ण शिक्षण कराना। अगला खंड है मेंटर्स के लिए। मेंटर्स गण इसे देख सकते हैं, इसमें कुछ जानकारी दी गई है, उसे पढ़ सकते हैं। आशा करता हूँ आप ये ट्रेनिंग आसानी के साथ पूरी कर पाए होंगे। इसी प्रकार आप एक आगे भी करने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद।